और देखिए, अभी हमारी ऑल इंडिया कमेटी के आह्वान पर ये धरना दिया गया है कि पूरे देश में कक्षा 1 से 8 तक पास फेल प्रणाली विधिवत ढंग से चलाई जाए, जो पहले चलाई गई थी। सेव education कमेटी के पूरे देश में जन आंदोलन और जन दबाव की वजह से भाजपा गवर्नमेंट ने इसको स्वीकार किया कि 5वीं और 8वीं का बोर्ड होना चाहिए और परीक्षाएं भी होना चाहिए, लेकिन विधिवत अभी उनको लागू नहीं किया, हाफ हार्टेड तरीके से, आधे अधूरे ढंग से लागू किया है। तो हमारी कमेटी, सेव education कमेटी, इसके लिए पूरे देश में बुद्धिजीवियों को, शिक्षाविदों को, साहित्यकारों को इकट्ठा कर रही है और इस पास फेल प्रणाली को लागू करने का संघर्ष पूरे देश में चलाएगी। और इसके साथ ही साथ आज जो उच्च शिक्षा में कॉलेज लेवल पर जिस तरह से यूजीसी को डिसॉल्व किया जा रहा है और परमानेंट पोस्ट ऑफ टीचर्स धीरे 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 ख़त्म की जा रही है, एडहॉकिज्म लाया जा रहा है, शिक्षा के बजट को कम किया जा रहा है, इसको लेके भी हमारी ये कमेटी पूरे देश में और सभी प्रदेशों में ताकत से लड़ाएगी। इसके साथ साथ जो डेमोक्रेटिक कॉन्सेप्ट था education का, समान शिक्षा के सभी को समान अवसर, उसको भी धीरे धीरे धर्मांधता की तरफ, रूढ़ियों की तरफ, अंधविश्वासों की तरफ ढकेला जा रहा है। ये तथ्यात्मक, तार्किक, वैज्ञानिक शिक्षा पूरे देश में लागू हो, इसके लिए हमारी सेव education कमेटी ये आज धरना दे रही है और ये धरना एक शुरुआत है। इस तरह के धरना राज्य स्तर पर, जिला स्तर पर भी आयोजित किए जाएंगे और इस शिक्षा बचाओ आंदोलन को पूरे देश में ताकत से आगे बढ़ाया जाएगा, जब तक कि मध्य केंद्र सरकार और विभिन्न मध्य प्रदेश की सरकारें पूरे देश में कक्षा 1 से 8 तक पास फेल सिस्टम लागू नहीं करते।
बहुत बुरा हाल है, स्कूली शिक्षा पूरे तौर पर ध्वस्त हो गई है। आप ये सोच के देखिए कि 8वीं तक बच्चे को पढ़ना लिखना और अर्थमेटिक गणित बेसिक जो चीज़ है वही नहीं आता, तो आगे उच्च शिक्षा वो कैसे लेगा। बहुत से बच्चे हिंदी पढ़ना लिखना नहीं जानते। इवन पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी की रिपोर्ट के अनुसार, जो सरकारी कमेटी है उसने रिपोर्ट दी कि 5वीं कक्षा का बच्चा दूसरी कक्षा की किताबें नहीं पढ़ पाता। न जब पढ़ना लिखना नहीं आएगा, गणित नहीं, बेसिक चीज़ें नहीं आएंगी, तो उसके जिसके आधार पर आगे की शिक्षा होगी। इसका नतीजा ये होता है कि 9वीं कक्षा में ज़्यादातर बच्चे सरकारी school के फेल नहीं, बाहर ही हो जाते हैं, पढ़ाई से ही बाहर। हमारे खुद के स्कूलों में ये हो रहा है कि हम देखते आ रहे हैं 2009 से जब से ये लागू हुई थी और नो डिटेंशन प्रणाली जिस तरीके से लागू की गई, उसके बाद तो ये हालत है कि आज बच्चा नहीं जानता। हम खुद जो रोज़ाना झेल रहे हैं कि 8वीं का बच्चा है उसको किताब पढ़नी नहीं आती, अब पढ़ाएं क्या हम लोग जूझ रहे हैं रोजाना। और दुखद बात यह है कि अब पूरी जनरेशन का सवाल है ये। हम लोग मान लो पहली जनरेशन है जो शिक्षक हैं, अभिभावक हैं, हम लोग जिस दर्जे पे पढ़े हम चाहते हैं अगली जनरेशन उससे बेहतर होती। आज तो हालत ये है कि हमारी अगली जनरेशन हमसे क्या बेहतर हो, हमसे बहुत नीचे चली गई, रसातल में चला गया एकदम ही। शिक्षा प्रणाली ही पूरी ध्वस्त हो गई इसके जरिए। और जब स्कूली शिक्षा ही नहीं ले पाएंगे तो आगे क्या बढ़ेंगे, स्कूली शिक्षा है ही नहीं, आगे सब इनके दरवाजे बंद हैं। और सरकार ने ये जानबूझ के किया, रोजगार देना नहीं चाहती थी, आगे higher education देना नहीं चाहती थी, higher education के दरवाजे कैसे बंद हो इसका बंदोबस्त किया गया, बेरोक टोक फेल ना हो, मतलब ये बेरोक टोक पास कर दो, फेल हो ना, उसके जरिए ये तरीका निकाला है। इससे पूरा मध्य वर्ग, निम्न क्लास, जो मतलब जो पढ़ता लिखता था, पढ़ाई लिखाई के जरिए अपनी आजीविका कमाता था, वो आज उस हालत में है कि अनपढ़ होकर के घूम रहे हैं, सड़कों पे घूम रहे हैं। मेजॉरिटी का यही हालत है।
ये तो केंद्र सरकार का, विभिन्न राज्य सरकारों का षड्यंत्र है कि धीरे धीरे उस शिक्षा को व्यापार की तरफ ले जा रहे हैं, निजी हाथों की तरफ दे रहे हैं। इसलिए सरकारी क्षेत्र की जो शिक्षा है, जो थोड़ा बहुत जनतांत्रिक स्वरूप बचा हुआ था, उसको भी धीरे धीरे नष्ट कर रहे हैं। तो इसलिए इस पर यही है कि शिक्षाविद, बुद्धिजीवी, जनता, छात्र युवक सड़कों पर आए और इसको लेके आंदोलन खड़े करें। इसी दबाव से ही आज की सरकारें जो कारपोरेट और मल्टीनेशनल्स के फेवर में सब डिसीजन ले रही हैं और उनको मुनाफा बटोरने की खुली इजाज़त।
निजीकरण में तो गरीबों के बच्चे नहीं पढ़ पाएंगे ना,
हाँ, निश्चित तौर पर गरीबों के बच्चे नहीं पढ़ पाएंगे। हमारे देश में वैसे भी अभी 60-65% तक ही हम साक्षरता पर पहुँचे हैं, तो ये साक्षरता का अनुपात और नीचे गिर जाएगा।
इसमें सरकार को ही फायदा हो जाएगा।
यानी शिक्षित करना तो दूर, साक्षर बनाना भी हमारे देश में दूर की कौड़ी हो जाएगा, ये दुखद होगा। इसलिए शिक्षा बचाओ आंदोलन बहुत जरूरी है।
डिटेंशन प्रणाली के कारण जो नुकसान हुआ है, हमारे भारतवर्ष में जो अधिकांशतः मध्यम वर्ग है, निम्न मध्यम वर्ग है, वो आज भी स्कूली शिक्षा पर निर्भर है कि बच्चे को वो बेचारे माँ बाप खुद ही रोजाना की दिहाड़ी का कोई मजदूर है, कोई कहीं कमा खा के जी रहा है, 12-12 घंटे की नौकरी कर रहे हैं, वो अपने बच्चे को स्कूली शिक्षा के पर निर्भर हैं। वो school भेज देते हैं, उसके आगे उनका कोई कर्तव्य वो समझते नहीं है। सही भी बात है, जब जहाँ पर 12-12 घंटे की माँ बाप नौकरी करके मुश्किल से रोजी रोटी कमा करके अपने बच्चों को सारा चीज़ बंदोबस्त करके दे रहे हो, वहाँ पर उन्हें स्कूली शिक्षा पर ही निर्भर होना पड़ता है। और स्कूली शिक्षा में जो पहली से 8वीं तक उनको माँ बाप को पता ही नहीं चलता कि मेरे बच्चे ने क्या पढ़ा। माँ बाप के सामने कोई पैरामीटर तो है नहीं कि उनके बच्चे ने क्या पढ़ा, इतनी अवेयरनेस भी नहीं है, और अगर अवेयरनेस हो भी तो कर क्या सकते हैं बेचारे। तो ये हालात हैं। और अब माँ बाप हमारे सामने खून के आंसू रोते हैं, उनको समझ में नहीं आता, बच्चे पूरे तौर पर बर्बाद। अब जिस बच्चे को हमारे सामने हालत ये है कि जो 7वीं 8वीं का बच्चा है जिसको पढ़ना नहीं लिखना नहीं आता, क्लासरूम में बैठा है तो मगजमारी कर रहा है, वो एक कभी कभी बुरी ऐसी अजीब व गरीब सी हरकतें कर देता है, लगता है कि पागल हो गया क्या। उसके बच्चे की स्थिति भी तो कितनी बुरी हो गई।
एक एक बच्चे को हम जब देखने जाते हैं तो हमें खुद तकलीफ होती है कि अब इसको हम 8वीं कक्षा में हम ABCD कहाँ से नीचे से शुरू करें, कहाँ से।
एक सवाल है,
शिक्षक के लिए भी ये परेशानी हो गई।
एक सवाल बताओ, तो इस सरकारी school में मिड डे मील पोषाहार और दिया जाता है, तो इसमें कहीं शिक्षा तो बच्चों में नहीं आती होगी?
जी। शिक्षा नहीं देते, शिक्षक को तो बना दिया है बावर्ची। शिक्षक से शिक्षा दिलवाइए ना, शिक्षक को आप दूसरे फालतू कामों में लगा रहे हैं और शिक्षा दिलाने के लिए टाइम कितना बचा? क्लासरूम में पढ़ाना है, क्लासरूम में पढ़ाने के लिए कितना टाइम एक टीचर के पास बचा? खाते ही भरवाते रहते हैं रोजाना, कभी मिड डे मील बंटवाते हैं, कभी खाते भरवाते हैं। अरे हिसाब तो ये लीजिए कि एक शिक्षक ने एक क्लासरूम के अंदर क्या पढ़ाया, कितना पढ़ाया, उस पर टेस्ट लिया, उस पर बच्चे का आउटपुट कितना आया, इस पर कौन सी सरकार को क्या चिंता है? कहाँ से बच्चा पढ़ेगा?